हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डॉक्टर रेड्डी का चार्ट डिस्कस करेंगे। ये मैंने चार्ट पे पिछले 10-12 सालों का वीकली चार्ट लगा रखा है और इसमें ये वैल्यूएशन एनालिसिस के हिसाब से मैंने जो इसके पी रेशियोज़ हैं, जो इंपॉर्टेंट टर्निंग पॉइंट्स पे मैंने मार्क कर रखे हैं। जैसे कि आप देखेंगे 2012 से 13 के बीच में पी रेशियो इसका जो मिनिमम गया था 20 था और फिर 14-15 के बीच में देखिए यहाँ पर 18 का पी रेशियो गया था, ओके। और जो हाईएस्ट इसका पी रेशियो गया है 2015-16 में वो 31 का था, जब जो है सा, सारा फार्मा सेक्टर ने टॉप लगाया था। तो डॉक्टर रेड्डी का जो उस समय पी रेशियो था 31 का था। उसके बाद जो 2015 से लेके 20 का ये जो टाइम है पीरियड पूरा आप देखेंगे तो इसका पी रेशियो 37 गया, फिर 48 गया। ये पी हाई क्यों हो रहा है? Because P is what price upon earnings. तो अर्निंग्स इसकी जो है बेसिकली देखिए कम हो रही थी, इसीलिए जो है प्राइस पी रेशियो बढ़ता चला गया, क्योंकि प्राइस तो कम हो रहा है, ओके। तो पी रेशियो तो तभी बढ़ सकता है जब अर्निंग्स जो है इसकी कम हो सकती हैं। और फिर देखिए जो मिनिमम इसका यहाँ पर लगा 28 का था, फिर 32 का था। तो इस तरह से दोस्तों आप पूरा एनालाइज करेंगे तो इसकी एक रेंज निकल के आएगी। वो देखिए यहाँ पर मैंने मार्क रखी 17 से लेकर 48 तक। 48 इसने यहाँ पर गया था और मिनिमम जो इसका जो ख़राब से ख़राब जो गया है वो 17 गया है। वो देखिए यहाँ पर अभी रिसेंटली गया था नवंबर 2019 के आसपास, तो 17 का इसका पी रेशियो लगाया था। अब करंटली अगर आप देखेंगे तो दोस्तों ये अपना 38 से लेके 48 की रेंज में इसका पी रेशियो घूम रहा है। तो अभी काफ़ी पोटेंशियल बचा हुआ है इस स्टॉक में। और वैसे भी अगर आप लॉन्ग टर्म चार्ट इसका देखेंगे, जो वीकली चार्ट है, तो ये देखिए एक राउंडिंग बॉटम सा बना रहा है यहाँ पर, ठीक है, लॉन्ग टर्म चार्ट में। तो इसका जो टारगेट निकल के आता है वो दो, दो हज़ार इसका लोअर प्राइस है और हाइयर प्राइस यहाँ पर फोर्टी फोर हंड्रेड या फोर थाउजेंड मान लीजिए मोटा मोटा। तो दो हज़ार से चार हज़ार, मोटा मोटी दो हज़ार आप जोड़ दीजिए तो चार हज़ार के ऊपर यहाँ पर छः हज़ार तक जा सकता है अगर आप टेक्निकल चार्ट के हिसाब से देखेंगे तो। अब आइए मैं आपको दिखाता हूँ इसका जो है वैल्यूएशन टारगेट। तो ये बहुत अच्छी कंपनी है दोस्तों, ये फार्मा में नंबर वन कंपनी है, okay. Market cap seventy five thousand crore की है और इसका जो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का ईपीएस है वो 117 का निकल के आया है अभी, ओके। जून क्वार्टर का रिजल्ट आ गया है जून 2020 का। तो उसके बेसिस पे जो मैक्सिमम प्राइस टारगेट आप कैसे निकाल सकते हैं वो देखिए, इसका जो मैक्सिमम पी रेशियो जो हिस्टोरिकली गया है वो 48 का गया है, देखिए यहाँ पर, ओके। तो 48 इंटू ई पी एस आप कर दी तो 5600 के आसपास निकल के आ रहा है। तो 5600 तो वैसे भी इसका टारगेट आ रहा है और टेक्निकली भी आप देखें चार्ट के हिसाब से तो 6000 का टारगेट तो बन ही रहा है। तो ये एक या दो महीने में नहीं अचीव होगा, over a period of next few months by then जो हो सकता है अर्निंग्स भी इनकी बढ़ जाएँ तो इनके टारगेट्स भी बढ़ जाएंगे। और दोस्तों देखिए एक चीज़ और आप देखेंगे फार्मा सेक्टर ये जो पूरा डाउन था पिछले तीन चार सालों से, जब ये अभी 2020 के यहाँ पर इस पॉइंट पे अगर देखेंगे तो ये दो दो ढाई हज़ार के आसपास घूमता रहता था, काफ़ी सालों तक घूमा है शेयर। और इसने जब ये ऊपर गया तो देखिए किसी को भी एंट्री का मौका नहीं दिया। आप ये कैंडल्स, ये वाली कैंडल्स पे आप देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लटर हो गया है, एक मिनट, आप ये वाली कैंडल्स पे अगर आप ध्यान देंगे दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर ये जो कैंडल्स है यहाँ इसमें price two twenty five hundred से फोर थाउजेंड हो गया विद इन वन और two weeks, okay, two three weeks के अंदर, और किसी को इसने एंट्री का मौका नहीं दिया है। तो ऐसे ही होता है दोस्तों, अच्छे शेयर जब बहुत सालों तक नहीं चलते हैं, एकदम से जब चलने शुरू होते हैं तब लोग जो है देखते रह जाते हैं। अब आजकल यही सीन फाइनेंशियल सेक्टर में चल रहा है। अब फाइनेंशियल सेक्टर बहुत सालों से रन में था, अब एकदम से जो है डाउन हो गया है, तो अब सब हर कोई उसको खरीद रहा है क्योंकि पहले उसने किसी को मौका नहीं दिया है। अब हर कोई सोचता है कि ऊपर जाएगा, अब वो सबको परेशान करेगा दो चार साल, और जब जाने होगा तब आदमी बोर हो जाएगा उसको लेके, अरे ये तो चलता ही नहीं, चलता नहीं। जैसे पिछले कुछ सालों से फार्मा स्टॉक्स कोई नहीं लेता था, और जब टाइम आया तो ऊपर चला गया, अब किसी के पास है ही नहीं। अब देखिए, अब यहाँ पर, अब इस एरिया में आके हर कोई डर रहा है। देखिए यहाँ पर जो है लोग डर रहे हैं इस एरिया में कि अब तो बहुत हाईली प्राइस हो गया है यहाँ पर। बल्कि मैंने आपको दिखाया यहाँ पर थर्टी एट का पी चल रहा है, अभी कोई ज़्यादा नहीं है प्राइस, पर जो है आपको देख के लगेगा ऐसा बहुत हाई प्राइस हो गया, अभी और करेक्शन का वेट कर लेते हैं। पर आप भूल जाइए करेक्शन नहीं आएगी, अब इसका टाइम चला गया जो ख़राब टाइम था, अब इनके अच्छे टाइम आ गए हैं। तो अब आप कुछ, कुछ एक अपना जो है मिनिमम अमाउंट कुछ लगा सकते हैं, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा कैपिटल मत लगाइए, ठीक है। जैसे ऊपर आ, जाता जाए थोड़ा और आप एडअप कर दीजिए, तो आप जो है इस तरह से अपनी स्ट्रेटजी अपना सकते हैं। Thank you.